नमस्कार दोस्तों, Real Web में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि OKEN CamScanner application क्या है और उस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो कि OKEN CamScanner application क्या है और उस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइज़ सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, प्ले स्टोर में जाके सबसे पहले ओकेन एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। कैम स्कैनर एप्लीकेशन है, इसे अपने फ़ोन में डाउनलोड करने के बाद अगर आप इस एप्लीकेशन के रिव्यूज़, रेटेड वगैरह जानना चाहते हो, ये एप्लीकेशन है क्या, सब कुछ आप पता करना चाहते हो, तो नीचे की साइड में आने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको जो बेटा प्रोग्राम लेना है वो फुल है। यहाँ पर नीचे की साइड में आप देखेंगे अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद इसकी पूरी डिटेल आप जो है देख पाएंगे। इसके अलावा नीचे की साइड में आएंगे तो इसके रिव्यूज़ रेटेड भी आप देख पाएंगे, 4.6 इसको स्टार मिले हुए हैं, 67,000 इसके रिव्यूज़ है। रेटेड देखते हो यहाँ पर 3 प्लस रेटेड और देखते हो 1 करोड़ प्लस इसकी जो है डाउनलोडिंग है। अब गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि ये एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली जो कैम स्कैनर एप्लीकेशन है ये अपने मोबाइल से स्कैन करके, कैमरे से स्कैन करके किसी भी फोटो को पीडीएफ में कन्वर्ट करेगा, डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट करेगा। इसके अंदर अलग-अलग जो है अलग-अलग फीचर्स मिलेंगे जिसे यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो को अपने पीडीएफ में कन्वर्ट कर पाएंगे, ठीक है ना। अलग-अलग फॉर्मेट में आप अपनी फ़ोटो को जो है कन्वर्ट कर पाएंगे, ठीक है ना। तो कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पर हम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। अब जैसे ही एप्लीकेशन ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद एप्लीकेशन कुछ इस तरह से आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो सबसे पहले तो देखते हो यहाँ पर एच डी स्कैन स्टार वाला ऑप्शन है, तो इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर हम जो है अलाउ पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही अलाउ पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर हमारा जो कैमरा रहेगा वो ओपन हो जाएगा। तो इसे यहाँ पर हम स्किप पे क्लिक करेंगे। स्किप पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ से हम इसे जो है क्लोज़ करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसे क्लोज़ करेंगे। क्लोज़ करने के बाद मैं आपको बता देता हूँ कि इस एप्लीकेशन को यूज़ कैसे करना है। तो इसके अंदर क्या-क्या फीचर है, जैसे यहाँ पर फर्स्ट वाला डॉक्यूमेंट वाला ऑप्शन है, तो यहाँ पर क्या होगा कि जो भी आप डॉक्यूमेंट क्रिएट करेंगे वो यहाँ पर डॉक्यूमेंट के अंदर बताएगा और अपनी कैमरे से फोटो कैप्चर करके किसी भी चीज़ का अपने डॉक्यूमेंट, जैसे आपका PAN card, Aadhaar card, voting card, किसी भी चीज़ का आपको फोटो कैप्चर करके आपको डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है तो वो यहाँ से फोटो कैप्चर करके आप जो है स्कैन कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद नीचे के साइड में टूल्स वाला भी ऑप्शन मिलता है, इसके अंदर भी आपको अलग अलग फीचर्स जो है देखने को मिल जाता है, ठीक है ना। देखते जैसे I D card है स्कैन करना, स्कैन डॉक्यूमेंट, बुक को स्कैन करना है, अलग अलग यहाँ पर आपको जो है स्कैनर मिल जाएंगे, जिससे आप जो है शॉर्टकट तरीके से उस चीज़ को आपको जो है स्कैन करके उसकी जो है डॉक्यूमेंट आप जो है बना पाएंगे, ठीक है ना। तो चलिए एग्जांपल के लिए मैं आपको बता देता हूँ किसी भी चीज़ का फोटो कैप्चर करके आपको किस तरह से डॉक्यूमेंट बनाना है। और गाइस यहाँ पर आप जो फोटो को अंदर से भी ले सकते हो, आप अपनी गैलरी से भी ले सकते हैं, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ पर देखते हो प्लस वाला आइकॉन है, इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आप जो फोल्डर भी क्रिएट क्रिएट करना चाहते हो तो फोल्डर भी यहाँ पर आप जो क्रिएट कर पाएंगे, ये भी फीचर आपको जो है मिल जाएगा इसके अंदर, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप जो है ऑल डॉक्यूमेंट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपने बनाए रहेंगे वो सभी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। आईडी कार्ड है, बिजनेस कार्ड है, सब कुछ यहाँ पर आपको जो है देखने को मिल जाएंगे। ये फीचर इसके अंदर आपको जो है मिल जाएगा। अब यहाँ पर जो है स्कैन न्यू डॉक्यूमेंट के ऊपर हम क्लिक करते हैं। अब जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद तो यहाँ पर हमारे सामने जो है इस तरह का ऑप्शन जो है आ जाएगा, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर हमारे सामने जो है फ्लैश लाइट भी ओपन हो जाएगी और इस तरह से हमारे फ़ोन में अगर आप अपनी गैलरी से कोई फ़ोटो लेना चाहते हो तो वो भी ले सकते हो। जैसे यहाँ पर इंपोर्ट के ऊपर क्लिक करके आप अपनी गैलरी से ही कोई फ़ोटो लेके उसे जो है पीडीएफ में आप जो डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, ठीक है ना। चलिए एग्जांपल के लिए ये वाला फ़ोटो हम सेलेक्ट करते हैं, ये वाला लेते हैं, उसे इंपोर्ट करते हैं। इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ इसे डॉक्यूमेंट बना के, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये फोटो मैंने इंपोर्ट कर लिया। अब यहाँ पर जो है इसे कंप्लीट तरीके से अगर आपको राइट लेफ्ट कहीं पर भी टर्न करना है तो आप कर सकते हो, नहीं तो इस यहाँ पर ग्रीन एरो पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखते हो ये फोटो हमारे पीडीएफ में कन्वर्ट हो चुका है, मतलब डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट हो चुका है। और यहाँ पर इसका जो है आ, इसके जो अलग अलग फिल्टर्स में आप देखते हो क्वालिटी अगर देखनी है तो आप सेट कर सकते हो, अलग अलग फिल्टर सेट करने तो वो भी आप जो है कर पाएंगे, ठीक है ना। उसके बाद इसके ऊपर सिग्नेचर वगैरह टेक्स्ट वगैरह ऐड करना है, इसके एडिट करने तो कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पर टिक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट जो है सेव हो जाएगा, ठीक है ना। तो देखते हो हमारा डॉक्यूमेंट यहाँ पर सेव हो चुका है। अब यहाँ पर इससे जो है शेयर करना है कहीं पर भी तो शेयर भी आप जो है कर पाएंगे, ठीक है ना। शेयर करने के लिए क्या करना होगा, शेयर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है सेंड विया ओकेन, यहाँ पर ओकेन पर आप शेयर कर सकते हो, यहाँ पर किसी दूसरी जगह भी आप इसे जो शेयर कर पाएंगे, ठीक है ना। यहाँ पर कहीं पर भी आपको अगर व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम कहीं पर भी इसे शेयर करना है तो वहाँ पर भी इसे जो है शेयर कर पाएंगे, ठीक है ना। उसे यहाँ पर देखते हो ये कहीं किसी भी नंबर पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर पर अगर आपको शेयर करना है तो यहाँ से आप जो है शेयर कर पाएंगे। और इसे डाउनलोड करना है तो आप इजीली इसे जो डाउनलोड भी कर पाएंगे। डाउनलोड का भी ऑप्शन यहाँ पर आपको जो मिल जाएगा, ठीक है ना। सेव टू गैलरी वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करके आप अपनी गैलरी में से जो है सेव भी कर पाएंगे। तो इस तरह से गाइस आप ओकेन यहाँ पर एप्लीकेशन को यूज़ कर पाए। ओकेन जो कैम स्कैनर एप्लीकेशन है इसे इस तरह से आप अपने फ़ोन में यूज़ करके यहाँ पर किसी भी फ़ोटो का जो है डॉक्यूमेंट बना सकते हो और उसे कहीं पर भी शेयर कर सकते हैं। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि OKEN CamScanner एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे।